एक बच्चे ने पूछा है कि सर जो गोल और objectives होते हैं, जिसको हिंदी में हम लक्ष्य और उद्देश्य बोलते हैं, गोल मतलब लक्ष्य, objective मतलब उद्देश्य, ये क्या दोनों एक ही चीज़ है, ये सेम है क्या, या फिर इनमें कोई अंतर भी होता है? क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स जो है इन दोनों को सेम ही पर्पस से यूज़ में लाते हैं लिखते टाइम। तो इन दोनों में मैं बता दूं आपको डिफरेंस होता है। जैसे जो objectives होते हैं जिनको हम उद्देश्य और गोल यानी कि लक्ष्य बोलते हैं, इनमें अंतर होता है, ठीक है। तो अंतर क्या होता है तो उसको समझिए आप। जो गोल होता है ना, तो वो तो आपका मंजिल हो गया है ना, जिस मंजिल को आप पाना चाहते हैं वो मंजिल आपका वो गोल हो गया। जैसे किसी को आईएएस बनना है, किसी को सीए बनना है, है ना, किसी को बिजनेसमैन बनना है, किसी को शादी करनी है, ये भी गोल हो सकता है किसी का, ठीक है। बड़े रंग बिरंगे इंडिया में लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं प्यारे प्यारे, तो उन सब के गोल भी बहुत सारे लोगों के अलग अलग हो सकते हैं। किसी का गोल होगा कि उसको आ, बुक पढ़नी होती है, बुक्स पढ़ने का शौक़ है, तो वो हो सकता है। किसी को कुछ क्रिएटिविटी करने का गोल हो सकता है, किसी को कोई नई लैंग्वेज सीखने का गोल हो सकता है। तो वो मंजिल, वो गोल है। और objective बताया गया है वो कारण है कि आप वो जो गोल है वो उसको प्राप्त क्यों करना चाहते हैं। तो कई बार लोग क्या करते हैं, गोल तो डिसाइड कर लेते हैं कि भैया हमको ये फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है, हमको शेयर मार्केट सीखना है, हमको ये वाला एग्ज़ाम क्रैक करना है, हमको ये बुक पढ़नी है, या हमको ये कहानी पढ़नी है, या हमको ये करना है, हमको डांस क्लास ज्वाइन करना है, या फिर हमको, समझ गए ना आप। लेकिन कभी भी वो उसके पीछे ये कभी नहीं पूछते कि ऐसा करने के उनके उद्देश्य क्या है, कारण क्या है। आप लोग कुछ भी कर रहे हो लाइफ में, अगर आप उसके गोल आपका डिसाइड है, मुझे पता है, आप उसके कारण पूछोगे, उसके objective पूछोगे कि वो क्यों कर रहे हैं, उसको हासिल क्यों करना है उस गोल को, तो वो objective जो होते हैं वो बड़े अजीब से निकल के आएंगे, ठीक है। जैसे कोई जिम जा रहा है या कोई डांस क्लास ज्वाइन कर रहा है, कोई योगा कर रहा है, है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इन दोनों में डिफरेंस होता है, ये दोनों चीज़ें सेम नहीं होती है। चलो इतना बता दिया है तो एक चीज़ और बता देता हूँ। जो आपका गोल है ना, जो भी आपने डिसाइड किया है, वो SMART होना चाहिए। SMART. अब आप बोलोगे सर SMART का मतलब क्या है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपका Goal SMART है या नहीं, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर एस का मतलब हो गया स्पेसिफिक होना चाहिए, वो निश्चित होना चाहिए ना, ओके, विशिष्ट होना चाहिए। और आप एम का देखेंगे स्पेसिफिक, और एम मतलब मेजरेबल होना चाहिए। मेजरेबल समझ गए, मापने योग्य होना चाहिए, उसको मेजर किया जा सकता हो। और ए का मतलब एक्टेबल होना चाहिए, यानी कि उसके उसके ऊपर ऐसा होना चाहिए उसके ऊपर एक्ट किया जा सके। और आर का मतलब वो रियल होना चाहिए, अनरियल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और टी सबसे इंपॉर्टेंट है, टाइम बाउंड।
यानी कि आपने जो गोल डिसाइड किया है उसको आपको कितने टाइम में अचीव करना है, वो कितने टाइम में अचीव हो जाएगा वो भी आपने डिसाइड कर लिया हो। तो स्पेसिफिक होना चाहिए आपके लिए, मेजरेबल होना चाहिए, उसको आप माप सकते हैं, एक्शन ले सकते हैं उसके ऊपर, रियल होना चाहिए और टाइम बाउंड, वो ज़रूर आप ध्यान दें। तो अगर आपका Goal SMART है और आपके objectives क्लियर है तो आप अपने लक्ष्य को, अपनी मंजिल को, अपने गोल को हंड्रेड परसेंट अचीव कर लेंगे। ऐसी मेरी आपके साथ शुभकामनाएं हैं। तो ऑल द बेस्ट और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए हमारे साथ। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए बाय बाय, थैंक यू।